Hello everyone, welcome to my YouTube channel IELTS with MK. I hope guys you all are doing great. So guys आज इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही अमेजिंग टिप कि हम इंट्रोडक्शन कैसे बना सकते हैं writingtask 2 की, वो मैं डिस्कस करने वाली हूँ। उससे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ कि आज ऑफर का लास्ट दिन है। अगर कोई भी बच्चा आज फीस को सबमिट करवाता है उसको जस्ट 900 पर मॉड्यूल 1 मंथ के लिए सबमिट करवाना पड़ेगा। जो मॉर्निंग बैच है वो 10:30 होता है, इवनिंग 5 पी एम होता है। ऑल मॉड्यूल का फीडबैक है वो डेली बेसिस पे होता है। मैं सारे मॉड्यूल्स को डेली बेसिस पे डिस्कस करती हूँ। अगर कोई भी बच्चा इंटरेस्टेड है तो इस गिवन नंबर के ऊपर टेक्स्ट करके ऑनलाइन क्लासेस को ज्वाइन कर सकता है। सो जस्ट आज लास्ट दिन है, इसके बाद जो फ़ी है वो इंक्रीज़ हो जाएगी। जस्ट आपको डिपॉजिट करवा रही है 900 पर module for 1 month. Daily basis पे speaking and writing check होगी। If you are interested then you can text me on this number. So अब हम लोग स्टार्ट करते हैं writingtask 2 को। एक्चुअली गाइस जो मेरे पास स्टूडेंट स्टडी करते हैं ना, उनकी भी जो मेन प्रॉब्लम है वो मुझे बताते हैं कि मैम हमें रीफ्रेज करना नहीं आता, हम कैसे रीफ्रेज कर सकते हैं। गाइस मैं एक चीज़ ज़रूर बताना चाहती हूँ कि अगर आप लोग रीफ्रेज करना चाहते हो ना, पहले आप लोगों ने सिंपल रीफ्रेज करना सीखना है। हम लोग क्या है कॉम्प्लेक्स के पीछे भागते हैं कि हाँ भी हमने कॉम्प्लेक्स करनी है। अगर आप लोगों को सिंपल लिखना नहीं आता देन आप लोग कॉम्प्लेक्स को तो गलत ही लिखोगे ना। पहले आप लोग बेसिक से चलो ना। अगर आप लोग बेसिक से चलोगे ना तो आप में इम्प्रूवमेंट होगी। अगर हम डायरेक्टली जंप करेंगे कि नहीं हमने तो कॉम्प्लेक्स को ही सीखना है। सपोज करो कि अगर आप लोग सीधे ही जो जंप है फोर्थ स्टेयर पर करते हो, सो ऑब्वियसली है कि आपको चोट लगेगी। So same as it is IELTS में है कि जब आपने बेसिक नहीं किया, कॉम्प्लेक्स के पीछे भागते हो तो ऑटोमेटिकली 5.5 तो आने ही आने हैं। यही एक मेन रीज़न होता है कि बच्चों के बैंड स्कोर क्यों नहीं आते हैं। ओके, सो एक बात को मैं क्लियर करना चाहती हूँ कि सबसे पहले आप लोगों ने सिंपल करना है, सिंपल करना है एंड वोकैब भी नॉर्मल यूज़ करनी है। वोकैब की सारी वीडियोस आप लोगों को मेरे चैनल के ऊपर मिल जाएगी। जस्ट वही वोकैब आप लर्न करो, आपके लिए इनफ होगी। आपको कुछ और वर्ड फाइंडिंग करने की कोई ज़रूरत नहीं है, इनफ है आपके लिए। ओके एंड गाइज अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना एंड अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। एंड जो मेरी नेक्स्ट वीडियो होगी वो मैं speaking part 1 टाइम मैनेजमेंट के ऊपर बनाऊंगी, क्योंकि एक बच्चे का काफ़ी टाइम से मैसेज आ रहा है कि उसके ऊपर वीडियो बनाओ। सो नेक्स्ट वीडियो मेरी उसी के ऊपर होगी। So definitely I will make video on that topic as well, don't worry there. So guys देखो, रीफ्रेज आपको पता है कि हमने इंट्रोडक्शन लिखनी है। हम हर एक टॉपिक में हमने इंट्रोडक्शन लिखनी होती है। We know about it चाहे फिर वो कोई भी टाइप हो। हम, हमें पता है कि हमारे पास writingtask 2 की टोटल एट टाइप्स हैं। हमारे पास writingtask 2 total eight types हैं, ठीक है। सभी में हमने क्या करना होता है, रीफ्रेज करना होता है और थीसिस लाइन लिखनी होती है। अब थीसिस तो मैंने आप लोगों को ऑलरेडी सभी एसेस की प्रोवाइड की हुई है, लेकिन प्रॉब्लम आ जाती है रीफ्रेज कैसे करना है। सो, मैं आपको बताऊंगी कि कौन सी चीज़ हमें फॉलो करनी चाहिए रीफ्रेज करने के लिए। बहुत ही सिंपल मेथड बताऊंगी, जस्ट वीडियो को एंड तक देखना, अगर स्किप करोगे तो कुछ समझ में नहीं आएगा आप लोगों को, ठीक है। सो, हमें पता है कि एट टाइप है, सभी में हमने रीफ्रेज तो करना ही करना है। सो, देखो, जैसे कि आप लोगों को पता है कि हमारी इंट्रो का हाफ बैंड होता है, ठीक है। इंट्रो हमारी हाफ बैंड की होती है, अगर हम उसको अच्छे तरीके से कर लेते हैं सो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। एक टाइप की इंट्रोडक्शन देख लो, सभी टाइप्स की क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। मैं स्पेसिफिक वीडियो भी बनाऊंगी, एक टॉपिक है बहुत ही स्पेशल होने वाला है, उसके ऊपर अगर आप लोग वो वीडियो को देखना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। सो देखो गाइस, रीफ्रेज करना है हमने। रीफ्रेज कैसे करना होता है कि जो हमें क्वेश्चन गिवन है उसको हमने चेंज करना है with the help of vocab और कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस, ठीक है, उसको हम बोलते हैं रीफ्रेज। लेकिन देखो, अगर किसी बच्चे की सेंटेंस फॉर्मेशन रॉन्ग बनती है, अगर किसी स्टूडेंट की सेंटेंस फॉर्मेशन गलत है, तो सबसे पहले उसने क्या करना है, रीफ्रेज करना स्टार्ट करना है। किस लैंग्वेज में? सिंपल लैंग्वेज में, means without complex sentences. Complex sentences का उसमें बिल्कुल भी यूज़ आपने नहीं करना है, सिंपल करना है, ठीक है। जहाँ तो आप इंट्रोडक्शन को स्टार्ट करो, ये टू वर्ड्स देख लो, जहाँ तो आप लोग स्टार्ट करो it is considered that से, जहाँ फिर आप लोगों ने स्टार्ट करना है इट इज़ कंसीडर्ड बाय। क्यों न्यू न्यू एक्सपेरिमेंट करते हो, फिक्स्ड रखो वर्ड, ठीक है, स्टार्ट करने के लिए। बच्चे तो बहुत डिफरेंट डिफरेंट यूज़ करते हैं, मैं तो पर्सनली यही यूज़ करती हूँ, इन दोनों को ही मैंने यूज़ किया है और मैं अपने ऑनलाइन स्टूडेंट्स को भी यही सजेस्ट करती हूँ कि इसके साथ स्टार्ट किया करो, वो इजी रहेगा। हम लोग क्या है, न्यू न्यू एक्सपेरिमेंट करते हैं, उस न्यू न्यू एक्सपेरिमेंट की वजह से हमारी ऑलवेज जो बैंड है वो 5.5 ही रह जाते हैं, ठीक है। So this is the only main reason कि why I am telling you that you should focus on specific words. Specific words को सीख लो, ऑटोमेटिकली आप लोगों की बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट है वो हो जाएगी। अब मैं आप लोगों को ये क्वेश्चन बताती हूँ कि उसको मैं कैसे रिफ्रेज करूँगी। पहले मैं आपको सिंपल बताऊंगी, ठीक है, फिर हम थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स की तरफ जाएंगे। जैसे जैसे हमें क्वेश्चन गिवन है उसको ही हम रिफ्रेज करेंगे, ठीक है। सो, आज का हमारा टॉपिक है how to rephrase. Rephrase कैसे करना है। सो, देखो क्वेश्चन क्या है, government should invest more on railways rather than roads, कि गवर्नमेंट को ज़्यादा पैसा लगाना चाहिए किसके ऊपर, रेलवे के ऊपर, रोड्स को छोड़कर। यही हमें क्वेश्चन गिवन है। अब प्रॉब्लम आती है कि इसको रीफ्रेज कैसे करें। देखो पहले आपने क्या करना है, जिसका आपको सिनोनिम आता है वो आपने लिख लेना। देखो जैसे लॉ मेकर को हम क्या लिख सकते हैं, गवर्नमेंट। इन्वेस्ट को हम लिख सकते हैं devote, more, enormous, rather than की जगह पर इंस्टेड ऑफ। मतलब जिसका मुझे सिनोनिम आता था वो मैंने लिख लिया, जिसका सिनोनिम नहीं आता है वो मैं फिक्स्ड लिखूंगी। देखो अब इट इज़ कंसीडर्ड दैट से मैंने स्टार्टिंग की, जो मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि इसके साथ आप स्टार्टिंग कर सकते हो। लॉ मेकर, लॉ मेकर मतलब गवर्नमेंट, ठीक है, गवर्नमेंट को मैंने लिख दिया लॉ मेकर। शुड की जगह मैंने शुड लिख दिया, इन्वेस्ट की जगह पर मैंने डिवोट लिख दिया, मोर की जगह मैंने इनॉर्मस फंड लिख दिया, रेलवे की जगह पर मैंने रेल्स लिख दिया, रेदर देन को चेंज किया मैंने इंस्टेड ऑफ में रोड का नहीं आता था तो रोड डायरेक्ट लिख दिया। नो इशू, गलत लिखने की बजाय अगर आप लोग सेम रहने दोगे ना तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। इट्स रियलिटी, ये रियलिटी है, ठीक है। हम लोग क्या करते हैं, हमने यही सोचा कि हाँ भी एक वर्ड हमने सेम लिखना ही नहीं है, हमने तो हर एक को चेंज करना है। तो उस हर एक को चेंज करने की वजह से आप वहाँ पे ऐसा रॉन्ग वर्ड फिट कर देते हो कि आपका सारे का सारा जो मीनिंग है वो बेकार हो जाता है क्वेश्चन का, क्योंकि आपको उसका एक्चुअल में मीनिंग ही नहीं पता, ठीक है। सो आप लोगों ने क्या करना है, जिसका आपको मीनिंग आता है वो आपने लिख लेना है, जिसका मीनिंग आप लोगों को नहीं आता उसको सेम रहने दो, उसके साथ कोई आपको पंगा लेने की ज़रूरत नहीं है। इट्स वेरी सिंपल, ठीक है। जैसे मैंने क्या किया, सबसे पहले जो मुझे वो कैब आती थी वो मैंने ऐसे लिख ली, फिर उसको बाद मैंने फिट करना शुरू कर दिया। आई होप आपको क्लियर होगा। चलो एक और क्वेश्चन बताती हूँ। इसमें हमारा क्वेश्चन क्या है, इन मैनी कंट्रीज़, बहुत सारी कंट्रीज़ में plastic containers have more common than ever, कि बहुत कॉमनली यूज़ किए जा रहे हैं plastic container and are used by many food and drink companies. बहुत ही ज़्यादा यूज़ कर रही हैं इसका फूड वाली और ड्रिंक वाली कंपनीज। अब इसका क्या करना है, जिसका मीनिंग आता है उसको हम लिख लेंगे, जिसका मतलब नहीं आता उसको हम डायरेक्ट रहने देंगे। सो देखो इन मैनी कंट्रीज़ की जगह पर मैंने लिखा in most of the nations, plastic container की जगह पर प्लास्टिक कैंस, कॉमन की जगह पर renowned, many mostly, drink beverages, companies firm, मतलब जिसका आता था वो लिख लिया, जिसका नहीं आता था उसको सेम रहने दिया। सो देखो इट इज़ कंसीडर्ड दैट से स्टार्ट किया, इन मैनी कंट्रीज़ की जगह पर in most of the nations, plastic container की जगह पर प्लास्टिक कैंस, ठीक है। यहाँ पे था मोर कॉमन, मैंने क्या लिख दिया मोर रिनाउंड, ठीक है, एज कंपेयर टू पास्ट, ठीक है, पास्ट के कंपैरिजन, यहाँ पे पास्ट आना था, ठीक है, बाय मिस्टेक लिखोगे, यहाँ पे आपने पास्ट कर लेना है, okay. Even it is mostly used by countless food and beverages firm, यहाँ पे था ना used by many food and drink companies, तो कंपनीज को मैंने चेंज कर दिया फर्म्स में, ड्रिंक को मैंने चेंज कर दिया बेवरेजेस में, फूड का नहीं आता था तो यहाँ पे लिख दिया, अगर आता है तो आप लिख दो, अगर नहीं लिखना तो सेम रहने दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने की जगह पर लिख दिया काउंटलेस, ठीक है, कि बहुत सारी कंपनीज, यहाँ पे आप लिख सकते थे ईटेबल आइटम्स भी लिख सकते थे, अगर सेम रहने दिया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें, कोई आपका गलत नहीं करेगा। सो हमने क्या किया, it is considered that से स्टार्ट किया, जिसका मुझे सिनोनिम आता था वो मैंने लिख दिया, जिसका नहीं आता था उसको मैंने सेम रहने दिया। ये बात ऑलवेज माइंड में रखनी है, दोनों का मतलब तो सेम है, मतलब में तो कोई चेंज नहीं हुआ ना, मतलब तो सेम है ना, एटलीस्ट वो चीज़ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और मैंने इसमें वो वाली वोकैब यूज़ किया है जो मैंने आपके साथ शेयर भी की थी, ठीक है, मैंने आपके साथ शेयर की थी एक दो दिन पहला, मैंने जो वोकैबुलरी की वीडियो अपलोड की थी ना, उसमें मैंने ये सारी चीज़ें एक्सप्लेन की थी, ये वर्ड्स, ठीक है। सो देखो, मैं जस्ट आपको यही बात कहना चाहती हूँ, if you want to rephrase, अगर आप लोग रीफ्रेज करना चाहते हो पहले आप सिंपल को करो। सिंपल मतलब जिसका मतलब आता है उसको लिख दो, जिसका नहीं आता उसको छोड़ दो, ठीक है। उसके बाद आपने कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस को लर्न करना है। कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस की वीडियो ऑलरेडी आप लोगों को मेरे चैनल के ऊपर मिल जाएगी, मैंने दो तीन वीडियो अपलोड की हुई है कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस की, जिसमें मैंने विद मीनिंग एंड एग्जाम्पल आप लोगों को बताया हुआ है, ठीक है, तो आप उसको चेकआउट कर सकते हो। सो, जो मेन मोटिव है इस वीडियो का वो ये है कि रीफ्रेज करना बहुत ईजी है, अगर आप लोग करते हो इसको, इस मेथड को फॉलो, तो डेफिनेटली आप लोगों के बहुत अच्छे बैंड स्कोर आना शुरू हो जाएंगे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। वेरी सून न्यू वीडियो मैं लेकर आऊँगी जब भी मुझे ऑनलाइन क्लासेस में टाइम मिलेगा। सो, अगर कोई भी बच्चा इंटरेस्टेड है मेरी ऑनलाइन क्लासेस में तो वो इस गिवन नंबर के ऊपर टेक्स्ट करके ऑनलाइन क्लासेस को ज्वाइन कर सकता है। Thank you for watching and supporting IELTS with MK channel.